Hello students, welcome to Kalyani IAS Academy. As you know, हमारी एथिक्स की सीरीज चल रही है एंड इस सीरीज में हम प्रेजेंटली यूनिट वन को कंटिन्यू कर रहे हैं। Now today's topic is Rabindranath Tagore philosophy. अब इस सेशन को जिस सीक्वेंस में हम अंडरस्टैंड करेंगे वो आपके सामने है। First we will see introduction of Rabindranath Tagore, then his philosophical concerns and then some previous year questions. Now let us start with introduction of Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore definitely इन्हें हम सब जानते हैं, but let me tell you, इन्हें काफ़ी सारे टाइटल से सम्मानित किया गया है एंड इन्हें गुरुदेव, कवि गुरु और विश्व कवि भी कहा जाता है। If I talk about his birth, तो इनका बर्थ 1861 में कलकत्ता में एक बहुत ही रिच और इन्फ्लुएंशियल फैमिली में होता है। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, किसी भी पर्सन की अगर हम बात करें तो उसकी फैमिली और उसकी अपब्रिंगिंग उसके थिंकिंग प्रोसेस को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है और यही केस था रविन्द्रनाथ टैगोर के साथ भी। If I talk about his father, तो उनके फादर का नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर और बहुत ही रिच और इन्फ्लुएंशियल फैमिली के होने बाद भी ये अपने फादर के फैमिली बिजनेस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं थे। इंस्टेड ये मेंबर थे ब्रह्मो समाज के। ब्रह्मो समाज I guess history में आपने पढ़ा होगा, ये एक ऐसी सोसाइटी है जो उपनिषद के मोनोथिस्टिक इंटरप्रिटेशन यानी वन सुप्रीम गॉड वाले इंटरप्रिटेशन में क्या करती है, बिलीव करती है और जो हिंदू ऑर्थोडॉक्सी होती है, कट्टरता होती है, उसको क्या करती है, कंप्लीटली डिनाई करती है, क्योंकि इनका ये व्यू रहता है कि यही क्या कर रहा है, ये ऑर्थोडॉक्सी इंडिया को पीछे लेकर जा रही है। अदर देन दिस, इनकी मदर का नाम था शारदा देवी, लेकिन इनकी जो मदर है उनकी डेथ जो है रविन्द्रनाथ टैगोर के चाइल्डहुड में ही हो जाती है। एंड अदर देन that इनके जो फादर हैं वो भी बहुत ज़्यादा क्या करते थे, ट्रैवल करते थे। So I guess you can understand कि इनका जो चाइल्डहुड है वो अपने फादर और मदर की एब्सेंस में ही बीतता है। बट it doesn't mean कि वो अकेले थे, उनके बहुत सारे सीबलिंग्स थे। एंड अगर मैं उनमें से कुछ के बारे में आपको बताऊं तो जो द्विजेंद्रनाथ है वो एक फिलोसोफर और पोएट थे, ज्योतिंद्रनाथ जो है वो एक म्यूजिशियन थे और सत्येंद्रनाथ ये तो आईसीएस में अपॉइंटेड फर्स्ट इंडियन थे और स्वर्ण कुमारी ये एक नॉवलिस्ट थी। I guess now you can understand कि इनका जो घर था उसमें कहीं ना कहीं जो इंटेलेक्ट है और आर्ट है वो कूट कूट कर भरा हुआ था। एंड डेफिनेटली ये एक बहुत ही आइडियल एनवायरनमेंट है किसके लिए, एक फिलोसोफर के लिए। इसीलिए जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे वो भी क्या थे, मल्टी टैलेंटेड थे। वो एक writer, song composer, playwright, essayist, painter, reformer and even एक एक्टर भी थे।
Now if I talk about his education, तो इनके फादर चाहते थे कि ये बैरिस्टर बने और इसी के लिए वो उन्हें फर्दर एजुकेशन के लिए लंदन भेजते हैं एक लॉ स्कूल में। बट वहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर जो है वो लॉ की स्टडी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते, जिसके कारण वो बिना किसी डिग्री के ही इंडिया जो है वापस लौट आते हैं। बट it doesn't mean कि वो एजुकेशन में इंटरेस्ट नहीं थे। इवन वो तो क्या करते हैं, मल्टीपल डायमेंशंस में एजुकेशन लेते हैं एंड इवन जो शेक्सपियर के वर्क्स हैं जो बहुत टिपिकल होते हैं समझने में, उनको भी वो काफ़ी डिटेल में स्टडी करते हैं और स्कॉटिश और इंग्लिश लिटरेचर तक को वो पढ़ते हैं। If I talk about his marriage, तो इनकी मैरिज होती है मृणालिनी देवी से, जिससे इन्हें काफ़ी सारे चिल्ड्रन जो है होते हैं। But let me tell you, Rabindranath Tagore ji का प्रोफेशनल कैरियर जितना ज़्यादा सक्सेसफुल था, उनकी पर्सनल लाइफ जो है वो उतनी ही ज़्यादा फेल थी। अब वाइसो तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, इनकी जो मदर है शारदा देवी, उन्हीं की तरह इनकी वाइफ मृणालिनी देवी की भी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। इवन इनकी दो डॉटर्स रेणुका और माधुरी लता, इनकी भी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, जिसके कारण इनके अंदर जो है बहुत ज़्यादा सौरो जो है डेवलप हो जाता है। एंड इवन ये जो सौरो है ये इनकी राइटिंग्स में भी दिखता है, जिसके कारण इनकी एक कंपोजिशन गीतांजलि ये तो इतनी पॉपुलर हो जाती है कि ये इन्हें लिटरेचर में नोबेल प्राइज दिला देती है। और ऐसा करने वाले ये क्या होते हैं, पहले नॉन यूरोपियन होते हैं। इसके अलावा इन्हें नाइटहुड का भी टाइटल मिलता है। But let me tell you, ये टाइटल वो क्या करते हैं, जो जलियांवाला बाग मैसेकर है उसके प्रोटेस्ट के तौर पर इसको वापस लौटा देते हैं, जो शो करता है कि ये सिर्फ और सिर्फ एक राइटर या फिलोसोफर नहीं थे, ये एक नेशनलिस्ट भी थे। इनके अंदर देशभक्ति भी क्या थी, कूट कूट कर भरी हुई थी। इवन ये क्या करते हैं, दो कंट्रीज का नेशनल एंथम देते हैं। I guess you all know, Jana Gana Mana जो है, जो हमारा नेशनल एंथम है, वो इन्होंने ही दिया था। एंड इसके अलावा जो बांग्लादेश है वहां का भी जो नेशनल एंथम है अमार सोनर बांग्ला, वो भी इन्होंने ही दिया है। So I guess you can understand ये क्या थे, बहुत बड़े नेशनलिस्ट भी थे। अदर देन दिस, इनका जो टाइम पीरियड लेता है उसी में ये क्या करते हैं, दो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस को एस्टैब्लिश करते हैं। First Shanti Niketan school and second Vishwa Bharati university. इसके बाद जो है इनकी डेथ हो जाती है 1941 में कलकत्ता में। Now if I talk about his works, तो इनके जो वर्क्स थे वो बहुत सारे थे, बट स्टिल उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स जो है मैंने यहाँ पर मेंशन करे हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और इनको मैंने चार पार्ट्स में ब्रेक कर दिया है, short stories, novels, ड्रामा और पोएम्स। तो I guess आपको ये सब जो है याद कर लेने चाहिए। Now I think Rabindranath Tagore ji का एक बेसिक इंट्रोडक्शन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Now let us understand philosophical concerns of Rabindranath Tagore. अब Rabindranath Tagore जी की जो फिलोसॉफी है ये एक्चुअली में कई सारी चीज़ों का अमलगमेशन है। इसमें आइडियलिज्म है जिसको हमने प्लेटो में बहुत डिटेल में समझा है, सर्च ऑफ अल्टीमेट ट्रुथ। इसमें वेदांतिज्म है जिसको हमने शंकराचार्य में बहुत डिटेल में समझा है, believing in one supreme being. इसमें स्पिरिचुअलिज्म है यानी मैन और नेचर के साथ अपना रिलेशन एस्टेब्लिश करना। इसमें इंडिविजुअलिज्म है यानी हर पर्सन क्या है, यूनिक है और सबको अपने डेवलपमेंट के लिए क्या मिलना चाहिए, फ्रीडम मिलना चाहिए। इसमें नेचुरलिज्म है यानी जो नेचर है वो क्या है, वो रियल टीचर है और उससे ही हमें क्या करना चाहिए, चीज़ें जो है सीखनी चाहिए। इसमें ह्यूमैनिज्म है यानी मानवता जो है वो क्या है, सबसे बड़ा धर्मा है। इसमें नेशनलिज्म है यानी हमें अपने नेशन की और उसके आइडियल्स की क्या करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए। इसमें इंटरनेशनलिज्म है यानी हमें सारे नेशंस के जो आइडियल्स हैं उनको भी क्या करना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए। बट अगर मैं उनके मेन फिलोसॉफिकल कंसर्न्स की बात करूं जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे तो वो मैं तीन कहूंगा। फर्स्ट is उनके education related views, second is Tagore का ह्यूमैनिज्म एंड थर्ड is Tagore के नेशनलिज्म और इंटरनेशनलिज्म से रिलेटेड व्यूज। और जो क्वेश्चंस है वो भी कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर्स में इन्हीं से पूछे गए हैं। Now let us start with Tagore's education related views. अब टैगोर के एजुकेशन के अगर मैं व्यू की बात करूं तो टैगोर का आइडिया था कि एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया जाए एजुकेशन का जो प्रमोट करता हो किसको, इंटरनेशनल कोऑपरेशन को और क्रिएट करता हो ग्लोबल सिटीजन्स को। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, वो यहां पर ये कहना चाह रहे हैं कि every culture has something to contribute to the society. जैसे यूरोप से हमें क्या मिला है, तो साइंस मिला है, और इंडिया ने वर्ल्ड को क्या दिया है, तो इंडिया ने स्पिरिचुअलिज्म दिया है, आध्यात्म दिया है। तो किसी भी पर्सन को अगर अपना कंप्लीट डेवलपमेंट करना है तो डेफिनेटली उसके लिए साइंस भी इंपॉर्टेंट है और आध्यात्म भी इंपॉर्टेंट है। इसीलिए एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जो क्या करे, जो इंटरनेशनल कोऑपरेशन को प्रमोट करे और ग्लोबल सिटीजन्स जो है क्रिएट करे।
उनके अकॉर्डिंग जो एजुकेशन है उसका मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन देना नहीं है। मतलब एजुकेशन केवल और केवल क्या नहीं है, बुकिश नॉलेज नहीं है। अगर कोई पर्सन ब्राह्मण है और वो क्या करता है, अपनी बहुत ज़्यादा जो एजुकेशन है उसको रॉन्गली इंटरप्रेट करता है और जो शूद्र है उनको अपने से लोअर समझता है, तो ये सही नहीं है। एजुकेशन तो वो है जो क्या करे, जो हमें जो है हार्मनी यानी सामंजस्य में रहना सिखाए सारे एग्जिस्टेंस के साथ, यानी कि सभी कास्ट के, सभी कम्युनिटीज के लोगों के साथ और इवन नेचर के साथ। नेचर के साथ मतलब सपोज आप बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हैं बट जो कचरा है वो आप क्या करते हैं, रोड पर फेंक देते हैं, तो डेफिनेटली आपकी एजुकेशन का कोई सेंस नहीं है, क्योंकि आप क्या कर रहे हैं, उस नेचर को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं जो आपको क्या कर रहा है, जो आपको आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने के लिए सभी नेसेसरी जो रिसोर्सेस हैं वो अवेलेबल करा के दे रहा है। उनके वर्ड्स में एजुकेशन क्या करती है, ये जो हमारा माइंड है इसको इनेबल करती है अल्टीमेट ट्रुथ को सर्च करने में, जो हमें क्या करता है, जो बॉन्डेज है, जो बंधन है, उससे मुक्त करता है। I guess previous philosophers में हमने साल्वेशन यानी मोक्षा के बारे में समझा है, उसी के बारे में यहाँ पर वो बात कर रहे हैं। बट टैगोर जी यहाँ पर कह रहे हैं कि जो एजुकेशन है वो हमें क्या करती है, मोक्षा या साल्वेशन जो है कहीं ना कहीं दिलाती है। ये क्योंकि ये हमें क्या करती है, ये हमें वेल्थ देती है। बट वेल्थ से यहाँ पे मतलब जो है थिंग्स से नहीं है, यानी आईफोन या बीएमडब्ल्यू से नहीं है। वेल्थ से यहाँ पर मतलब है इनर लाइट से, यानी कि इंटरनल नॉलेज से, आध्यात्म से, ठीक है। यहाँ पर वेल्थ का मतलब पावर से नहीं है, इसका मतलब क्या है, लव से है, यानी कि सभी मैन से और नेचर से क्या करना, लव करना। उनके व्यू में जो एजुकेशन डाइवर्ट हो चुकी है नेचर से, उसने क्या करा है, जो यंग चिल्ड्रन है उनको बहुत ज़्यादा हार्म जो है पहुंचाया है। What he was trying to say here कि प्रेजेंटली हमारे यहाँ क्या होता है, एजुकेशन जो है अब स्कूल्स में या बिल्डिंग्स में डिलीवर होने लगी है। बट पहले हमारे यहाँ क्या होते थे, गुरुकुल्स होते थे, जहां पर नेचर के साथ जो है एजुकेशन जो है डिलीवर की जाती थी। एंड डेफिनेटली उसका बेनिफिट होता था, क्योंकि लोग जो है अपने आप को नेचर से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड जो है फील करते थे, जिसके कारण जो एक्टिविटीज़ आजकल होने लग गई है, रोड पर कचरा फेंकना या फिर अगर हम बात करें बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन का वगैरह, ये सब चीज़ें जो हैं पहले इतनी ज़्यादा नहीं होती है थी। इसीलिए वो कहते हैं कि मैन जो है उसे अपना रिलेशन किसके साथ डेवलप करना चाहिए, नेचर के साथ करना चाहिए, जैसे वो उसका क्या हो, फेलो मैन हो।
या फिर एक फ्रेंड हो, क्योंकि जो गॉड है वो अपने आप को किसके जरिए रिवील करते हैं, तो गॉड अपने आप को नेचर के जरिए ही रिवील करते हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड जो हमारा प्रेजेंट वर्ल्ड है जिसमें हम डेवलपमेंट जो है उसके कारण जो नेचर है उसको नेग्लेक्ट करते जा रहे हैं, तो डेफिनेटली इसका भी बैड इफेक्ट क्या होगा, हमें फेस करना पड़ेगा। और डेफिनेटली हम आज देखते हैं सुनामी, अर्थक्वेक वगैरह ऐसे हजार्डस एक्टिविटीज होने लग गई है। तो जो गॉड है वो अपने आप को क्या कर रहे हैं, वो अपने आप को नेचर से ही रिवील कर रहे हैं। अब Rabindranath Tagore जी के एजुकेशन रिलेटेड व्यूज की बात करूं मैं तो इसको हम चार पैरामीटर्स में समझेंगे। फर्स्ट उनके cardinal principles, then aims of education, then curriculum of education and then method of teaching. So first start with cardinal principles of Tagore's educational philosophy, जिनके बिना वो एजुकेशन का कोई सेंस ही नहीं मानते थे। तो ये तीन है, freedom for the child, creative self expression और active communication with nature and man. Now let us understand them one by one. Freedom for the child. So try to understand, जो टैगोर थे वो बहुत ही ज्यादा रेडिकल थे, किसके लिए? उनके टाइम पर जो एजुकेशन सिस्टम पॉपुलर था उसके लिए। क्योंकि जो एजुकेशन सिस्टम था उनके अकॉर्डिंग, जो उनके टाइम पर पॉपुलर था, वहां पर फ्रीडम क्या था, वो एक ड्रीम की तरह था। क्योंकि फ्रीडम क्या है, वो बहुत नेसेसरी है किसी पर्सन के पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए, जो उस टाइम नहीं डिलीवर हो पा रहा था। इसके मुकाबले वो फ्रीडम को क्या करते हैं, बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं। Now you must be thinking, sir यहाँ पर फ्रीडम से आपका क्या मतलब है? सो, इस स्लाइड को ध्यान से देखिए और मुझे बताइए आप इससे क्या समझ रहे हैं। डेफिनेटली आप ये समझ रहे होंगे, if you जज a fish by its ability to climb a tree, so वो अपनी पूरी लाइफ ये समझते हुए स्पेंड कर देगी कि वो किसी यूज की नहीं है। तो यही बात जो है यहाँ पर टैगोर कर रहे हैं कि किसी भी पर्सन को हमें सबसे पहले, यहाँ पर मेनली वैसे बात हो रही है चाइल्ड की, ठीक है, तो किसी भी चाइल्ड को हमें सबसे पहले क्या देनी चाहिए, फ्रीडम देनी चाहिए। यानी हमें उसे अपना करियर जो है चूज करने का ऑप्शन जो है देना चाहिए। वो चाहे क्रिकेटर बनना चाहे, फुटबॉलर बनना चाहे, म्यूजिशियन बनना चाहे, या फिर वो साइंटिस्ट क्यों ना बनना चाहे, हमें सारी चीजें जो हैं, सारे ऑप्शंस जो हैं, सारी फ्रीडम जो है उसे देना चाहिए। अब यही बात जो है जो टैगोर जी हैं उनकी टिपिकल लैंग्वेज में यहाँ पर रिटर्न डाउन है। Now try to understand, Tagore जो है वो एक राइटर थे, एक पोएट थे, एक नॉवलिस्ट थे, जिसके कारण उनकी जो लैंग्वेज है वो समटाइम्स क्या हो जाती है, समझने के लिए काफ़ी टिपिकल हो जाती है। तो उसको हमें एक इजी लैंग्वेज में अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। बट स्टिल जब हम रिटर्न डाउन करते हैं तो हर फिलोसोफर की क्या होती है, अपनी एक लैंग्वेज होती है, अपना एक व्यू होता है, जो उनके वर्ड्स में ही अगर आप एग्जाम में एक्सप्रेस करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। तो इसलिए टैगोर बात करते हैं फ्रीडम की, जो सिर्फ और सिर्फ क्या है, इंडिपेंडेंस ऑफ कंट्रोल या राइट टू सेल्फ will नहीं है। इसका मतलब है लिबरेशन ऑफ ऑल एस्पेक्ट्स, चाहे वो सेंसेस हो, चाहे हमारी मेंटल कैपेसिटीज, इंटेलिजेंस और इमेजिनेशन हो, या हमारी फीलिंग्स हो, इमोशंस हो, सिंपैथी हो, या फिर लव हो। अब इसीलिए टैगोर कहते हैं कि एजुकेशन जो है इवन उसका मीनिंग ही तब है जब हमें क्या मिले, फ्रीडम मिले, और हमें जो है हमारे जो एक्सपीरियंस है और जो एक्टिविटीज है उनसे जो है चीजें सीखने को मिले। अब इसको अगर मैं इंटरप्रेट करूं तो ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर जो सचिन तेंदुलकर है, अगर हम उन्हें म्यूजिशियन बनाने का ट्राई करें, यानी हम उन्हें क्रिकेटर बनने की फ्रीडम ही ना दे, तो क्या वो कुछ अच्छा कर पाएंगे सोसाइटी के लिए? डेफिनेटली ही नहीं कर पाएंगे। तो एजुकेशन का सेंस तब है जब किसी भी पर्सन का जिस फील्ड में इंटेलिजेंस है, इमेजिनेशन है, इंटेलेक्ट है, वो उसी फील्ड में जो है एजुकेशन जो है प्राप्त करे, ठीक है। इसीलिए जो टैगोर हैं वो कहते हैं कि जो फ्रीडम है वो गाइडिंग प्रिंसिपल है सारी एजुकेशनल एक्टिविटीज के लिए। I guess आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसके बाद वो बात करते हैं क्रिएटिव सेल्फ एक्सप्रेशन की। तो देखिए यहां पर वो कहते हैं कि एजुकेशन कैसी होनी चाहिए, रियल होना चाहिए। मतलब एजुकेशन को थ्योरेटिकल के साथ साथ प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पे भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि रियल एजुकेशन ही क्या कर सकती है, किसी भी पर्सन का कंप्लीट डेवलपमेंट जो है कर सकती है। इमोशन, सेंसेस और इंटेलेक्ट सभी को क्या कर सकती है, फोकस जो है कर सकती है। अब इसी बात को हम एग्जाम्पल से समझते हैं। I guess ये फिल्म जो है आप में से काफी लोगों ने देखी होगी। इसमें ये जो किड है दर्शल, इनके बारे में आपने इस फिल्म में देखा होगा कि जो एजुकेशन है उसमें ये बहुत ज्यादा पुअर रहते हैं और इसके कारण इनके आसपास सभी लोग इनको क्या करते हैं, बहुत ज्यादा बुली करते हैं। बट इनके जो मेंटर रहते हैं आमिर खान, वो ये समझते हैं कि एक्चुअली में ये एजुकेशन में पुअर नहीं है, बस इनका जो एजुकेशन का एक्सप्रेशन है वो बुकिश नहीं है। वो एक्सप्रेशन जो है इनका कहाँ ज्यादा अच्छा आता है, तो वो इनका एक्सप्रेशन जो है पेंटिंग्स में अच्छा आता है। एंड इवन इसके लिए वो एक कंपटीशन कराते हैं और उस कंपटीशन में ये क्या करते हैं, ये अपने मास्टर आमिर खान को भी पेंटिंग में डिफीट कर देते हैं। तो इसी तरह की बात जो है टैगोर यहाँ पर कर रहे हैं कि एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जो किसी भी चाइल्ड को सेल्फ एक्सप्रेशन के लिए क्या करे, कंप्लीट अपॉर्चुनिटी दे। और इसी सेल्फ एक्सप्रेशन के लिए जो टैगोर है बात करते हैं किसकी, क्रिएटिव की, क्रिएटिविटी की। और टैगोर जो है फॉरवर्ड करते हैं अपने इंस्टीट्यूशन के लिए, अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लिए काफी सारी एक्टिविटीज जैसे art, craft, music, drawing, painting, dramatics etcetera.
अब इसके अलावा वो बात करते हैं एक्टिव कम्युनिकेशन विथ नेचर और मैन की। अब यहां वो कहते हैं कि हमें जो है एजुकेशन जो है वो कहाँ देनी चाहिए, वो एक नेचर के एटमॉस्फेयर में देना चाहिए, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग नेचर क्या है, nature is a manuscript of God. I guess ये स्लाइड हमने अपने प्रीवियस सेशंस में भी क्लियर करी है कि जो गॉड है वो अपने आप को कैसे मैनिफेस्ट करते हैं। तो गॉड अपने आप को, जैसे ये प्लैनेट्स हैं अलग-अलग सपोज, तो जो प्लैनेट्स हैं जो उनके अंदर नेचर है और जो मैन है उसी के जरिए गॉड अपने आप को क्या करते हैं, मैनिफेस्ट करते हैं। तो गॉड कहाँ है? तो गॉड जो है वो नेचर में है, वो आप में है, वो मुझ में है। और एजुकेशन क्या करती है? एजुकेशन जो है किसी भी पर्सन को क्या करती है, इनेबल करती है नेचर के साथ अपना रिलेशन मेंटेन करने में। इसके अलावा एजुकेशन क्या करती है, किसी भी पर्सन को चीजें लर्न करने में, फ्रीली लर्न करने में हेल्प करती है। कहां से? नेचर से। Now you must be thinking sir इसका क्या मीनिंग है, तो इसको भी हम प्रैक्टिकली जो है समझते हैं। मुझे बताइए लाइट जो है और साउंड जो है, इन दोनों में किसकी स्पीड तेज होती है? डेफिनेटली आप कहेंगे लाइट की 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, क्योंकि साउंड तो अगर हम बात करें 341 मीटर पर सेकेंड ही रहता है, ठीक है, नियर अबाउट। तो अब ये चीज आपको प्रैक्टिकली या फिर नेचर से कैसे समझ आती है? तो देखिए जब बिजली कड़कती है तो डेफिनेटली पहले क्या होता है, पहले हमें बिजली दिखाई देती है और उसके बाद सुनाई देती है, क्योंकि लाइट की स्पीड क्या है, बहुत ज़्यादा है, और साउंड की स्पीड क्या है, बहुत कम है। तो यही बात हो रही है यहाँ पर कि हमें जो है एजुकेशन जो है किससे लेनी चाहिए, नेचर से लेना चाहिए। और एजुकेशन जो है ये हमें क्या करेगी, जो नेचर है उससे जुड़ने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो किसी भी पर्सन का जो स्पॉन्टेनियस डेवलपमेंट है और नेचुरल ग्रोथ है, ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब हमारा नेचर के साथ क्या हो, एक्टिव कॉन्टैक्ट हो। Definitely history, polity, geography, economy, science, किसी भी सब्जेक्ट की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं जो मैन है और नेचर है उन्हीं की स्टडी करके, उन्हीं को ऑब्जर्व करके, इन्हीं प्रैक्टिकल चीज़ों को ध्यान में रख के थ्योरी जो है फॉर्म हुई है। तो डेफिनेटली अगर आप नेचर को समझेंगे, मैन को समझेंगे, तो आप कहीं ना कहीं क्या करेंगे, अच्छे से एजुकेट हो पाएंगे। इसी के एडिशन में वो बात करते हैं communication of man with fellow man. मतलब जो मैन है यानी आप या मैं है, हमें क्या करना चाहिए, जो हमारे आसपास के लोग हैं उनसे क्या करना चाहिए, कम्युनिकेट करना चाहिए, ताकि हमारे अंदर क्या हो पाए, क्वालिटीज डेवलप हो जा पाए। किसके लिए, सोशल ग्रुप्स में रहने के लिए। Now try to understand, अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमन क्या है, एक ग्रेगेरियस एनिमल है, यानी झुंड में रहने वाला जानवर है। अब किसी भी झुंड में अगर हम बात करें तो क्या होते हैं, कुछ मैनर्स होते हैं, कुछ एटिकेट्स होते हैं। सपोज अगर आप एक लाइब्रेरी में स्टैंड कर रहे हैं तो वहां आपको क्या रहना है, साइलेंट रहना है। या फिर आप किसी होटल में हैं तो वहां पर क्या होने चाहिए, आपको प्रॉपर ईटिंग एटिकेट्स जो है होने चाहिए। तो अब ये एटिकेट्स, ये मैनर्स हमें कैसे मिलेंगे? तो डेफिनेटली जब हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे तभी हमें क्या होंगे, ये मैनर्स एटिकेट्स मिलेंगे जो हमें क्या करेंगे, किसी भी सोशल ग्रुप में रहने में हेल्प करेंगे। और इसी का अगर मैं एक और एग्जांपल दूं तो एक चाइल्ड जो होता है, एक बच्चा जो होता है, वो भी क्या करता है, अपने पेरेंट्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ रह रहकर सोशलाइजेशन कर कर ही क्या करता है, सभी चीजें जो है सीखता है। I guess आपको ये चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। Now let us understand Rabindranath Tagore's aim of education. अब देखिए, जो एजुकेशन का एम होता है वो हमारे माइंड को सिर्फ और सिर्फ अननेसेसरी इंफॉर्मेशन यानी बुकिश नॉलेज से फिल करना नहीं होता है। एक्चुअली में जो फर्स्ट एम होता है एजुकेशन का, वो होता है हमारे जो अंदर स्किल्स हैं, जो कैपेबिलिटीज हैं, जो टैलेंट है, उसको पहचानना। यानी हम एक अच्छे क्रिकेटर बन सकते हैं, म्यूजिशियन बन सकते हैं या साइंटिस्ट बन सकते हैं, इसको शोकेस करना। इसके अलावा इसका मेन एम होता है सेल्फ रियलाइजेशन, यानी खुद को जानना, आत्ममंथन करना, अपने आप को समझना। और इसी के लिए जो टैगोर हैं वो कुछ पर्टिकुलर एम्स बताते हैं एजुकेशन के लिए। Let us understand them one by one. सबसे पहले मॉरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट। तो देखिए, टैगोर कहते हैं कि जो एजुकेशन है उसका प्रिंसिपल एम क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए development of moral and spiritual aspect of a child's personality. Now try to understand, हमने अपने प्रीवियस सेशंस में एप्टीट्यूड के बारे में समझा था। एप्टीट्यूड मतलब किसी चीज को करने का टैलेंट। सपोज आप में लीडर का एप्टीट्यूड है, आप में इंजीनियर का एप्टीट्यूड है, बट आप में क्या नहीं है, वैल्यूज नहीं है, मॉरल्स नहीं है, तो डेफिनेटली आप क्या होंगे, सोसाइटी के लिए बहुत हार्मफुल जो है सिद्ध होंगे। और हुए भी, हिटलर जो है और ओसामा बिन लादेन जो है, इनके कारण क्या हुई है, लाखों जानें जो है गई है। तो यही बात जो है यहाँ पर जो है टैगोर कर रहे हैं कि एजुकेशन को सबसे पहले फोकस करना चाहिए किसी भी पर्सन के मॉरल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट पर। और इसीलिए वो बात करते हैं किसकी, इनर डेवलपमेंट की, अटेनमेंट ऑफ इनर फ्रीडम की, इनर पावर की और इनलाइटनमेंट की, यानी कि स्पिरिचुअल नॉलेज की।
इसके बाद सेकंड है फिजिकल डेवलपमेंट। तो देखिए टैगोर एम्फसाइज करते हैं किसी भी पर्सन के चिल्ड्रंस के फिजिकल वेलबींग की। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, सपोज आप ये लेक्चर सुन रहे हैं, बट ये लेक्चर जब आप सुन रहे हैं तब आप फिजिकली फिट नहीं है। माफ कीजिएगा, आपको सपोज टाइफॉइड, ट्यूबरक्लोसिस जैसी कोई डिजीज है, तो मुझे बताइए क्या आप इस सेशन को अच्छे से समझ पाएंगे? डेफिनेटली not, क्योंकि आप तो अभी कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर सकते हैं और फिलोसॉफी जो है उसको समझने के लिए बहुत अच्छा कंसंट्रेशन लेवल जो है रिक्वायर्ड रहता है। इसीलिए टैगोर जो है वो कहते हैं कि फिजिकल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है कि हम क्या करें, जो नेचर है उस पर जो है अपने आप को इन्वॉल्व करें, एक्टिविटीज़ जो है करें, डांस करें, एक्सरसाइज करें और बॉडी और सेंसरी क्या करें, ट्रेनिंग करें। इसके अलावा वो कहते हैं कि एजुकेशन ऑफ the body क्यों नेसेसरी है, ताकि हम जो है ऐसी कैपेसिटीज, ऐसी क्वालिटीज एक्वायर कर सके जो हमें हेल्प करे किसमें, सभी तरह की वेदर कंडीशंस और हेल्थ हज़ार्ड जो है उनके साथ एडजस्ट करने में। अब इसके बाद वो बात करते हैं किसकी, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की। तो देखिए उनके टाइम पर जो क्या कहते हैं पॉपुलर एजुकेशन सिस्टम था उसको वो क्या कहते थे, सिर्फ और सिर्फ वो उसको बुकिश, मेथड बेस्ड, मोनोटोनस यानी एक जैसा और एग्जाम ओरिएंटेड जो है मानते थे। एंड इसके बारे में वो कहते थे कि ये जो एजुकेशन सिस्टम है इसमें जो इंटेलेक्ट होता है, जो हमारी बुद्धि होती है, ये क्या हो जाती है, ये भूखी रह जाती है, इसको इंटेलेक्चुअल नरिशमेंट ही नहीं मिल पाता है। यहाँ पे क्या करा गया है, यहाँ पे केज यानी कि पिंजरा जो है बना दिया गया है, पर उसके अंदर जो पैरेट है वो क्या है, वो भूखा है। अब टैगोर जो है यहाँ पर ये क्लियर करते हैं कि एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जो हमारी थिंकिंग और इमेजिनेशन को क्या करे, डेवलप करे, ना कि सिर्फ और सिर्फ मेमोरी और स्टोरेज पर ध्यान दे किसके, स्कैटर्ड इंफॉर्मेशन के। तो try to understand, present society की अगर हम बात करें या प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम की अगर हम बात करें तो ये क्या करता है, ये कहीं ना कहीं चीज़ों को रटने में बहुत ज़्यादा फोकस करता है। बट thank God हमारी जो नई एजुकेशन पॉलिसी आ गई है वो ऐसी नहीं है, उसमें बात की गई है किसकी, क्रिटिकल थिंकिंग की। मतलब हमें चीज़ें जो है हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो हमें हिस्ट्री में जो चीज़ें हैं उन्हें सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स को याद करने पे फोकस नहीं करना चाहिए। हमें 1857 का जो रिवोल्ट है उसमें क्या-क्या हुआ था सिर्फ इस पे फोकस नहीं करना चाहिए। हमें जो थिंग्स हैं उनके पीछे के मेन रीजंस पे भी क्या करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, तभी हम क्या कर पाएंगे, अच्छे से चीज़ों को समझ पाएंगे। तो 1857 का जो रिवोल्ट है फॉर एग्जांपल, वो क्यों हुआ था, हमें इस पर जो है ध्यान देना चाहिए, क्योंकि यह क्या करेगा, ये हमारा जो इंटेलेक्ट है उसको डेवलप करने में हेल्प करेगा। क्योंकि 57 के रिवोल्ट में क्या-क्या हुआ था ये जानने के लिए या ये याद रखने के लिए तो हमारे पास कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट ऐसे बहुत सारे डिवाइसेस जो हैं प्रेजेंटली अवेलेबल हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है international brotherhood. So try to understand, अपने एम्स ऑफ एजुकेशन में जो टैगोर है वो moral and spiritual development, physical development और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं किसको, इंटरनेशनल ब्रदरहुड को। टैगोर का व्यू था कि हर कम्युनिटी के पास कुछ ना कुछ होता है सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करने के लिए। जैसे हमने समझा है यूरोप ने क्या दिया है वर्ल्ड को, साइंस दिया है, और इंडिया ने स्पिरिचुअलिज्म दिया है, आध्यात्म दिया है। और टैगोर क्या थे, वो ह्यूमैनिटी के लवर थे, इसलिए वो कनेक्ट करना चाहते हैं किसको, ईस्टर्न कल्चर को और वेस्टर्न कल्चर को। अब ईस्टर्न और वेस्टर्न कल्चर मतलब ईस्टर्न वर्ल्ड को और वेस्टर्न वर्ल्ड को, किस लिए? For the unity and harmony of mankind, यानी मानवता जो है उसमें क्या लाना चाहते थे वो, यूनिटी और हार्मनी जो है लाना चाहते थे। इन्हीं बातों को अभी हम और डिटेल में समझेंगे जब हम समझेंगे टैगोर के ह्यूमैनिज्म, नेशनलिज्म और इंटरनेशनलिज्म से रिलेटेड व्यूज को। इसके अलावा टैगोर जो है वो कहते थे कि जो ब्रह्म है वो खुद को मैनिफेस्ट करता है किससे, मैन से। I guess इस स्लाइड में हम ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं कि जो ब्रह्म है, that is जो गॉड है, वो खुद को एक्चुअली किससे मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो वो खुद को जो है, जो नेचर है, मैन है, उससे ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं। और वही क्या है, वही जो है सोर्स है सारी क्रिएशंस का। बट यहाँ पर टैगोर जो बात कह रहे हैं उसमें वो ये कहना चाह रहे हैं कि आप, मैं, हम सब क्या हैं, हम सब इक्वल हैं, हम सब क्या हैं, ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हैं, क्योंकि हम सब में गॉड का क्या है, कहीं ना कहीं उसका एक पार्ट है, उसका एक अंश है। और अगर हमें, अगर हमें गॉड को अंडरस्टैंड करना है, अगर हमें गॉड को सर्व करना है, तो हमें जो है किसको समझना होगा, मैन को समझना होगा। किसको सर्व करना होगा, मैन को सर्व करना होगा। अगर हमने मानवता को अपनी सेवाएं दे दी तो आप मान लीजिएगा आपने अपनी सेवाएं किसको दे दी, गॉड को दे दी, ईश्वर को दे दी। इसीलिए जो है टैगोर कहते हैं कि अगर आप खुद को रियलाइज करना चाहते हैं, खुद को समझना चाहते हैं, तो सोशल सर्विस कीजिए, क्योंकि आप और दूसरे मैन क्या है, सभी जो है सेम है। अगर आप सोशल सर्विस कर रहे हैं, दूसरे मैन की हेल्प कर रहे हैं, तो क्योंकि आप और वो दोनों के दोनों क्या हैं, एक ही गॉड से आए हैं, तो आप दूसरों को समझ रहे हैं, सोशल सर्विस कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आप क्या करेंगे, आप खुद को भी समझ जाएंगे। इतनी डीप बातें करते थे रविन्द्रनाथ टैगोर। अब रविन्द्रनाथ टैगोर जी के करिकुलम की अगर मैं बात करूं तो वो बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते थे उनके समय में जो प्रिवेलिंग ब्रिटिश सिस्टम था। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आप हिस्ट्री को डिटेल में पढ़ेंगे तो वहां आप समझेंगे कि हमारे यहाँ गुरुकुल सिस्टम चलता था और ये एजुकेशन सिस्टम इतना स्ट्रांग था, ये इतना नेचर से और मेन से, यानी हम सबका आपस में इतना अच्छा कनेक्शन जो है स्टैब्लिश करता था कि ब्रिटिशर्स ने क्लियर कर दिया था, मैकाले ने क्लियर कर दिया था कि अगर इंडिया का एजुकेशन सिस्टम हमने ब्रेक नहीं किया तो हम बहुत समय तक इंडिया में रूल नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए क्या लाया गया, हमारे लिए ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम लाया गया, जिसके बारे में टैगोर कहते हैं कि वो क्या था, या प्रेजेंटली मुझे कहना चाहिए वो क्या है, lifeless, monotonous, useless, colourless, one sided, purely academic and most importantly dissociated from the lifeline of society. इसीलिए तो हमारे यहाँ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाई गई है, जिसमें इस सिस्टम को क्या करा जा रहा है, चेंज करा जा रहा है। टैगोर यहाँ इनडायरेक्टली कह रहे हैं कि हमारा जो प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम है वो सिर्फ और सिर्फ हमें क्या कर रहा है, क्लर्क जॉब्स के लिए तैयार कर रहा है। जो हमारा जो रियल वर्ल्ड है, इसमें जो रियल जॉब्स रहती हैं उससे उसका हमारे एजुकेशन सिस्टम का कोई प्रॉपर कनेक्शन ही नहीं है। इसलिए टैगोर अपनी स्कीम ऑफ एजुकेशन जो है उसमें एक बैलेंस की बात करते हैं, किस किस के, नेचर के और मैन के, और कल्चर ऑफ ईस्ट के और वेस्ट के। इनका जो करिकुलम है वो क्या है, फ्लेक्सिबल है, मतलब उसमें थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों एस्पेक्ट्स पे ध्यान दिया गया है। वो डायनामिक है, इजीली चेंजेबल है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो चाइल्ड सेंटर है, वो एम करता है development of personality in all aspect पर। अब टैगोर जो है वो एम्फसाइज करते हैं एक लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स पर, पर वो किसको फेवर नहीं करते हैं, वो बुक लर्निंग को फेवर नहीं करते हैं, क्योंकि उनके लिए बेस्ट बुक क्या है, नेचर है, जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं अभी active communication with nature and man में। अब इस नेचर से ही वो मानते हैं कि किसी भी व्यक्ति को, किसी भी चाइल्ड को क्या मिल सकता है, बेस्ट नॉलेज, एडिक्वेट नॉलेज जो है वो मिल सकता है। इसके अलावा फेवर करते हैं जो एजुकेशन है उसको मदर टंग में। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो लैंग्वेज आप अपने घर पे यूज करते हैं, अगर वही लैंग्वेज आपको स्कूल्स में भी मिलेगी, चाहे वो हिंदी हो, तमिल हो, मलयाली हो, तेलुगु हो, तो डेफिनेटली आपको क्या होगा, जो नॉलेज है उसको अटेन करने में आपको हेल्प मिलेगी। एंड इसके अलावा कोई भी पर्सन क्या कर सकता है, जो उसकी खुद की मदर टंग है उसमें अपने जो थॉट्स हैं उनको क्या कर सकता है, बहुत अच्छे से जो है एक्सप्रेस जो है कर सकता है। बट it doesn't mean कि जो इंग्लिश है वो उसको डिनाई करते थे या उसकी इंपॉर्टेंस जो है उसको वो कम मानते थे। जो हायर लेवल ऑफ एजुकेशन होते हैं लोअर लेवल ऑफ एजुकेशन के मुकाबले, वहां पर वो क्या करते थे, इंग्लिश को प्रमोट करते थे ताकि हमें नॉलेज मिल पाए अलग अदर अदर कल्चर्स का, लिटरेचर का और साइंस का।
और इसके अलावा जो वुमेन एजुकेशन है उसे तो वो सभी लेवल्स पे प्रमोट करते थे। ट्राई टू अंडरस्टैंड, हमारे हाउसेस में क्या होता है, जो वुमेन होती है वही क्या करती है, एक ब्रिज की तरह काम करती है सारे फैमिली मेंबर्स में। तो अगर किसी फैमिली में हमें पीस चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वुमेन क्या हो, एजुकेटेड हो। इसके अलावा वो सजेस्ट करते हैं study of world history, culture of India, literature, geography, science etcetera. किस लिए? हमारी जो इंटेलेक्चुअल फैकल्टीज है उनके प्रमोशन के लिए। और इसके अलावा वो सजेस्ट करते हैं कई सारी एक्टिविटीज़ को, जैसे music, fine arts, painting, drawing, dance, dramatics and craft life, यानी book binding, carpenting, weaving, gardening etcetera. किसके लिए? हमारी जो इंटेलेक्चुअल फैकल्टीज है उसके साथ में जो हमारी इमोशनल फैकल्टीज है उनके डेवलपमेंट के लिए, उनके प्रमोशन के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि टैगोर का जो करिकुलम है वो सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकल नहीं है, वो प्रैक्टिकल भी है। वो जो है सिर्फ और सिर्फ जो है बुकिश नॉलेज की बात नहीं करता है, जो हमारे रियल वर्ल्ड में जो रियल जॉब्स है उनसे कनेक्शन की भी बात करता है। टैगोर जो है वो कम्युनिटी लिविंग में बिलीव करते थे। अब टैगोर की अगर हम मेथड ऑफ टीचिंग की बात करें तो इसमें वो सबसे पहले बात करते हैं टीचिंग बाय वॉकिंग की। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे अगर आप जो है किसी क्लास में बैठे हैं और क्लास में बैठकर आप लेक्चर सुन रहे हैं, तो इस पे टैगोर कहते हैं कि माइंड जो रहता है वो क्लास में क्या हो जाता है, इनएक्टिव हो जाता है। और इसीलिए क्या होना चाहिए, जो टीचिंग है वो कैसे की जानी चाहिए, वो वॉकिंग के साथ जो है की जानी चाहिए, ताकि हमारा माइंड एक्टिव रहे और चीज़ों को हम क्या कर पाएँ, अच्छे से जो है ग्रास कर पाए। I guess Plato Aristotle के टाइम भी मैंने आपको ये चीज़ जो है क्लियर करी थी, और इसीलिए टैगोर भी टीचिंग बाय वॉकिंग को क्या मानते हैं, बेस्ट मेथड ऑफ एजुकेशन जो है मानते हैं। इसके अलावा next is discussion and question answer. Real education जो है उसको जो है वो तभी मानते हैं जब वो किस पर बेस्ड हो, जब वो हमारी लाइफ की प्रॉब्लम्स पर बेस्ड हो। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे ये सेशन है, इस सेशन में अभी क्या हो रहा है, वन वे कम्युनिकेशन है, मैं यहाँ पर चीजें एक्सप्लेन कर रहा हूँ और आप समझ रहे हैं, तो ये बेस्ट फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है। बेस्ट फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन क्या होगा, जब हम एक ऑफलाइन क्लास में बैठेंगे। ऑफलाइन क्लास में क्या होगा, मैं कोई भी चीज एक्सप्लेन करने से पहले आपसे क्वेश्चन करूंगा और आप जो व्यू देंगे या फिर आप सारे स्टूडेंट्स जो व्यू देंगे उन व्यूज को मैं कनेक्ट करते हुए क्या करूंगा, आपको चीजें जो हैं एक्सप्लेन करूंगा। तो डेफिनेटली तब आपको क्या होगा, तब आपको अपने व्यूज के रिलेशन में चीजें जब मैं समझाऊंगा तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। तो यही बात यहाँ पर टैगोर कह रहे हैं कि डिस्कशन और क्वेश्चन क्या होता है, ये बेस्ट मेथड जो है होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो टीचर है वो क्वेश्चन करते हैं और स्टूडेंट क्या करते हैं, आंसर करते हैं, और इसी के ऊपर क्या होता है, डिस्कशन होता है, जो नॉलेज गेन करने में बहुत ज़्यादा क्या होता है, हेल्पफुल होता है। इवन जो सॉक्रेट्स का सेशन था उसमें भी हमने काफ़ी देर तक समझा था सॉक्रेट्स की डायलेक्टिकल मेथड को, क्वेश्चन एंड आंसरिंग मेथड को। इसके बाद वो बात करते हैं एक्टिविटी मेथड की। तो देखिए ये जो मेथड है ये टैगोर के लिए बहुत ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग जो एक्टिविटी है वो क्या करती है, हमारे बॉडी और माइंड की सारी फैकल्टीज को एक्टिव कर देती है। इनका जो इंस्टीट्यूट था विश्व भारती, वहां पर तो वो इवन क्या करते हैं, जो हैंडीक्राफ्ट है उसको कंपलसरी बना देते हैं। Now try to understand presently चीज़ें क्या होती हैं। जैसे ये शर्ट, ये किससे बनता है, तो ये मशीन से बनता है। लेकिन पहले क्या होता था, पहले ये सब चीज़ें हाथों से बनती थी और जो हाथ की नक्काशी होती थी वो क्या होती थी, गजब की होती थी। इंडिया इवन इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस था और उसका कोई तोड़ ही नहीं होता था, क्योंकि वहाँ पर ह्यूमंस क्या करते थे, जो अपनी क्रिएटिविटी है उसको यूज़ करते थे, अपने माइंड का एक्टिवली जो है यूज़ करते थे जब भी वो एक शर्ट बनाते थे हमेशा। बट प्रेजेंटली मशीन सिस्टम में ये नहीं हो पाता है, ठीक है। अब इसके अलावा वो अलाउ करते थे किसी भी तरह की फिजिकल एक्सरसाइज या एक्टिविटी को even during the classroom teaching. Now try to understand, एक बेस्ट टीचर कौन होता है। डेफिनेटली एक बेस्ट टीचर वो होता है जो बोरिंग से बोरिंग चीज़ों को भी क्या करे, आपको खेल खेल में मजाक मजाक में समझा दे। अब इसके बाद हम समझते हैं टैगोर के जो व्यूज़ हैं टीचर को लेकर। अब देखिए जो टैगोर के टीचर को लेके व्यूज़ है ये बहुत ही ज़्यादा रेवोल्यूशनरी और क्रांतिकारी मानता हूं मैं, क्योंकि यहाँ पर जो है टैगोर कहते हैं कि जो टीचर है उसे क्या करना चाहिए, बहुत ही लव और सिंपैथी के साथ जो है बिहेव करना चाहिए चिल्ड्रन के साथ। लव तो I guess आप समझते हैं, सिंपैथी मतलब जब भी हम टीचर्स कुछ पढ़ा रहे हैं तो हमें ये ध्यान देना चाहिए कि हम आपकी जो फीलिंग्स है उनको समझ पा रहे हैं कि नहीं, या उनको हमें समझने का एटलीस्ट ट्राई करना चाहिए। इनके अकॉर्डिंग ऐसा पर्सन जो अपने अंदर का जो चाइल्ड है उसको लॉस्ट कर चुका है, वो टीच करने के जो ग्रेट वर्क है चिल्ड्रन को, उसके लिए फिट नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर हम में खुद में ही बचपना नहीं है तो फिर हम आप बच्चों को कैसे पढ़ा सकते हैं। एक टीचर जो है वो एक हार्ड टास्क मास्टर नहीं होता, वो तो क्या होता है, एक फ्रेंड फिलोसोफर और गाइड होता है। यहीं पर ऐड करते हुए टैगोर कहते हैं कि एक टीचर जो है तभी टीच कर सकता है जब वो क्या कर रहा हो, खुद ही जो है चीज़ों को लर्न कर रहा हो। Try to understand very carefully, नॉर्मली हमें क्या लगता है, टीचर वो है जिसे सब कुछ आता है, बट एक्चुअली ऐसा नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अलग-अलग क्लासेस में हम लोग जब जाते हैं तो हमें अलग-अलग तरह के स्टूडेंट्स मिलते हैं, जिन्हें हमें अगर चीज़ें समझाना है तो हमें एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीके से एक्सप्लेन करना पड़ता है। तो कोई भी व्यक्ति किसी भी को भी कुछ नया तभी सिखा सकता है जब वो खुद क्या कर रहा हो, लगातार कुछ नया सीख रहा हो। तो a lamp can never light another lamp unless it continues to burn its own flame. ठीक है, तो यही बात जो है टैगोर यहाँ पर कह रहे हैं। मोर ओवर वो कहते हैं कि एक टीचर जो है वो क्या होता है, वो स्टेज सेटर होता है और डायरेक्टर होता है चाइल्ड की फ्रीडम और एक्टिविटीज का। ट्राई टू अंडरस्टैंड, हमने फ्रीडम फॉर द चाइल्ड में बात करी कि हर चाइल्ड को क्या होनी चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए अपना करियर ऑप्शन चूज करने की। पर जो करियर ऑप्शन जो है चाइल्ड ने चूज करा है उसमें क्या करना होगा, टीचर जो है उसे एक स्टेज सेटर का और डायरेक्टर का जो है रोल प्ले करना होगा, ताकि जो चाइल्ड है वो हमेशा क्या रहे, वो हमेशा जो है बिजी रहे किसमें, कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज में, और जो भी उसने ऑप्शन चुना है करियर का उसके एक्सपीरियंस में। तो टीचर का काम जो है कहीं ना कहीं क्या होता है, चाइल्ड को उसके डेवलपमेंट के लिए इंस्पायर करना होता है। नाउ आई थिंक जो टैगोर के एजुकेशन रिलेटेड व्यूज है वो आपको क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। Now let us understand Rabindranath Tagore's view on humanism. अब देखिए ह्यूमैनिज्म क्या है, तो ह्यूमैनिज्म एक आउटलुक है जो मैन है उसको सबसे अबव बताता है और उसकी जो सुप्रीमेसी है वो स्टैब्लिश करता है दूसरे क्रिएशन पर। अदर वर्ड्स में बात करें तो ये एक ऐसा अटेम्प्ट है जो एक्सप्लोर करता है एज ए वेज और मींस को, जो क्या लाए, कॉमन वेलफेयर लाए, चाहे आपका हो या मेरा हो, और जो बात करें किसकी, मैनकाइंड के प्रोग्रेस की। Now you must be thinking sir इतनी वेग बातों की इस वर्ल्ड को क्या जरूरत है? तो I guess आप सबको पता होगा वर्ल्ड वॉर। अब मुझे बताइए ये वर्ल्ड वॉर क्यों हुआ? डेफिनेटली ये वर्ल्ड वॉर जो है एक कंट्री जो है उसके दूसरे कंट्री के लोगों को ह्यूमंस ना समझने के कारण हुआ। अगर हम जो है as humans other countries के होने के बावजूद एक दूसरे को रिस्पेक्ट करते तो ये वर्ल्ड वॉर जैसी कैलेमिटी नहीं होती। इसीलिए ह्यूमनिज्म जो है वो प्रेजेंट सोसाइटी में क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए ह्यूमनिज्म का मतलब क्या होता है, it is a system of thought जो कंसर्न रहता है किससे, ह्यूमन अफेयर से, ना कि किसी कंट्री के पर्टिकुलर सिटीजन से। अब जो टैगोर है वो भी क्या है, तो वो एक ह्यूमनिस्ट है, क्योंकि वो प्रॉफिट है किसके, लव, फेलोशिप यानी फ्रेंडशिप और कोऑपरेशन यानी आपसी सहयोग के। टैगोर का जो ह्यूमैनिज्म का आइडिया है वो किसी भी कंट्री की जो बाउंड्रीज है, जो बैरियर्स है, उनसे क्या है, बियॉन्ड है। और यहाँ पर वो क्या करते हैं, एक कॉमन प्लेस जो है ढूंढते हैं जहां पर ह्यूमैनिटी जो है उसको क्या करा जा सके, किसी भी तरह की आइडेंटिटी से अलग और ऊपर जो है रखा जा सके। इसके अलावा टैगोर क्या है, तो टैगोर जो ह्यूमैनिटी है उसके लवर है। वो फेथ करते हैं किसमें, वो फेथ करते हैं फंडामेंटल यूनिटी ऑफ मैनकाइंड में। वो प्रीच करते हैं किसको, ह्यूमन ब्रदरहुड को। डेफिनेटली अगर ये चीजें समझ ली जाती तो वर्ल्ड वॉर जैसी कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं। अब जो टैगोर है वो बिलीव करते हैं कि जो अल्टीमेट गोल ऑफ लाइफ है वो भी जो है अटेन करा जा सकता है किससे, ह्यूमैनिटी की अंडरस्टैंडिंग से। I guess previously भी मैंने अभी आपको क्लियर करा कि अगर आप सर्विस कर रहे हो मैन की तो आप सर्विस कर रहे हो किसकी, गॉड की, क्योंकि हम सब क्या हैं, हम सब इक्वल हैं और हम सब में गॉड का क्या है, पार्ट है। अब यहीं पर वो कहते हैं कि एब्सोल्यूट जो है वो मैनिफेस्ट करता है किसमें, मैन में, जैसे हमने समझा था ब्रह्म मैनिफेस्ट इन मैन। और टैगोर के वर्ड्स में जो गॉड है उसको भी हम क्या कर सकते हैं, ह्यूमैनिटी के टर्म्स में कंसिडर जो है कर सकते हैं। बट इन्हीं बातों को हम मोर प्रिसाइजली इस स्लाइड में समझ लेते हैं। अब टैगोर का जो ह्यूमैनिज्म है वो एक्चुअली में क्या है, तो वो स्पिरिचुअल ह्यूमैनिज्म है, जिसको हम थ्री पॉइंट्स में ब्रेक कर सकते हैं। इसमें वो सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ मैन की। तो देखिए जो टैगोर है वो इंफेसिस करते हैं किस पर, मैन पर, क्योंकि उनके लिए मैन अपने आप में क्या है, एक एंड है। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, जैसे अगर हम बात करें तो आप क्या समझते हैं, आप ये समझते हैं या हम ये समझते हैं कि जो गॉड है उसको जानने के लिए हमें क्या करना होगा, उसको जानने के लिए हमें वर्शिप करनी होगी या फिर हमें जो है नॉलेज जो है एक्वायर करना होगा। अब टैगोर कहते हैं कि ऐसा नहीं है, एक्चुअली में जो गॉड है वो क्या है, वो तो सिंबल ऑफ ह्यूमन परफेक्शन है। अगर आप जो है इंडिया का स्पिरिचुअलिज्म जो है समझ लेते हैं, यूरोप का साइंस जो है समझ लेते हैं, और अगर आप दोनों को ही क्या करते हैं अपने अंदर जो है अपना लेते हैं, तो आप एक ह्यूमन के तौर पे क्या हो जाएंगे, परफेक्ट हो जाएंगे। और जब आप ह्यूमन के तौर पे परफेक्ट हो जाएंगे तो डेफिनेटली आप किसको जान जाएंगे, गॉड को जो है जान जाएंगे। तो इसीलिए आप वो कहते हैं कि एब्सोल्यूट क्या है, एब्सोल्यूट जो है सुप्रीम मैन है। और सुप्रीम मैन कौन होगा, वो वो होगा जिसमें स्पिरिचुअलिज्म भी होगा और जिसमें साइंस का नॉलेज भी होगा।
इसीलिए वो कहते हैं absolute is the supreme man, God humanised. और हमारे अंदर जो कॉन्शियसनेस है, कॉन्शियसनेस I guess आपने हमारे फिलोसफी के प्रीवियस सेशन से बहुत अच्छे समझा होगा कि आपके जो सेंसेस है इनके अलावा आपको जो भी मैं बता रहा हूं उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी क्लैरिटी जिसकी मदद से हो रही है वो असल में क्या है, आपकी कॉन्शियसनेस है। और यही आपको क्या बनाएगी, यही आपको एक मैन को परफेक्ट बनने में हेल्प करेगी। इसके बाद वो कहते हैं कि गॉड जो है वो कुछ भी नहीं है, वो असल में क्या है, वो ह्यूमन ट्रुथ है। अब ह्यूमन ट्रुथ का मतलब क्या है, तो देखिए जो गॉड है वो असल में टैगोर कहते हैं कि वो एब्सोल्यूट ट्रुथ नहीं है। गॉड असल में क्या है, वो sum total of human truth है। अब नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर आपने यूरोप का साइंस समझ लिया, हमारे यहाँ का इंडिया का स्पिरिचुअलिज्म समझ लिया, तो आप क्या कर जाओगे, आप कंप्लीट ट्रुथ जो है जान जाओगे। जब आप कंप्लीट ट्रुथ को जान जाओगे तो आपका क्या हो जाएगा, कंप्लीट डेवलपमेंट जो है हो जाएगा। तो जब आप इस पूरे ट्रुथ को टोटल कर देते हो, सभी जो अलग-अलग कल्चर्स है उनको आप अंडरस्टैंड कर लेते हो, उनकी अच्छी-अच्छी बातों को समझ लेते हो, तो वो जो टोटल होगा वो क्या है, ह्यूमन ट्रुथ है, ठीक है। इसीलिए वो कहते हैं कि ये जो यूनिवर्स है ये गॉड का यूनिवर्स नहीं है, ये यूनिवर्स किसका है, तो ये यूनिवर्स जो है ह्यूमन बींग्स का है। और जो ह्यूमन यूनिटी है उसने इस यूनिवर्स को क्या कर रखा है, होल्ड करके रखा है। Try to understand present scenario में अगर हम बात करें तो मल्टीपल कंट्रीज के पास क्या है, न्यूक्लियर वेपन्स है। और अगर हम ह्यूमन यूनिटी, यूनिटी नहीं रखते हैं और एक दूसरे के ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स छोड़ देते हैं तो डेफिनेटली ये वर्ल्ड क्या हो जाएगा, ये यूनिवर्स क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये जो वर्ल्ड है इसको एक्चुअली में किसने बांध के रखा है, तो उसको जो है ह्यूमन यूनिटी ने बांध रखा है। इसीलिए वो कहते हैं ह्यूमैनिटी जो है वो नेसेसरी है किसके लिए, परफेक्शन ऑफ डिवाइन ट्रुथ के लिए। अब जो हमने ह्यूमन परफेक्शन की बात करी वो ह्यूमन परफेक्शन कैसे मिलेगा, तो इसके लिए टैगोर कहते हैं ये मिलेगा डेवलपमेंट ऑफ पर्सनालिटी से। टैगोर एनविसेज करते हैं कि जो परफेक्शन ऑफ मैन है ये अटेन होता है किससे, पर्सनालिटी के डेवलपमेंट से। इसके लिए वो कहते हैं कि जो मैन है वो अपनी डेस्टिनी का खुद ही क्या है, आर्किटेक्ट है, और उसका जो परफेक्शन है वही उसे लीड करेगा किसके लिए, लिंक विद इन्फिनिटी के लिए। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, भाई हमारे जो कल्चर में हमें नॉलेज मिलता है वो क्या है, फाइनाइट है। अदर कल्चर्स में जो हमें नॉलेज मिलेगा वो भी क्या है, फाइनाइट है। स्पिरिचुअलिज्म को हम कह सकते हैं हमारी कंट्री में वो एक पार्ट ऑफ नॉलेज है, और यूरोप में जो साइंस है वो भी क्या है, एक पार्ट ऑफ नॉलेज है। अब जब सारे फाइनाइट मिल जाएंगे तो डेफिनेटली वो क्या बनाएंगे, वो इनफाइनाइट बनाएंगे। और इसीलिए टैगोर कहते हैं कि नॉलेज, लव और एक्टिविटी में हमारा डेवलपमेंट ही क्या करेगा, जो इनफाइनाइट है उसको रिवील करेगा। और जो व्हील ऑफ इम्परफेक्शन है, जो हमारे माइंड्स पे पड़ा है, विल पे पड़ा है, एक्शन पे पड़ा है, उसको क्या करेगा, उसे जो है हटाएगा।
और ये प्रूव करेगा क्या कि हमारी जो किनशिप है किसके साथ है, हमारा रिलेशन जो है किसके साथ है, इनफाइनाइट के साथ है। और यही क्या है, यही रिलीजन ऑफ मैन है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, रिलीजन का मतलब किसी सुप्रीम बीइंग जो है उसकी पूजा करना नहीं होता है। रिलीजन वो होता है जो क्या करे, हार्मनी इन एग्जिस्टेंस की बात करे, जो हमारे अच्छे रिलेशन दूसरे मैन के साथ बनाने और हमारे नेचर के साथ जो रिलेशन है उसको स्टेब्लिश करने की बात करें। अब ये जो परफेक्शन अटेन हो रहा है मैन को, ये क्या होना चाहिए, ये कंप्लीट सोसाइटी पे एप्लीकेबल होना चाहिए, ये किसी इंडिविजुअल अकेले का नहीं होना चाहिए। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो आपको परफेक्शन मिला है, सपोज जैसे जो मुझे जो नॉलेज मिला है एक फाइनाइट बीइंग के तौर पे, मुझे उसको क्या करना है, स्प्रेड करना है, क्योंकि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद मैं जो हूँ वैनिश हो जाऊंगा। बट अगर मैंने अपना नॉलेज स्प्रेड कर दिया तो उस नॉलेज के फॉर्म में मैं जैसे इस यूट्यूब से या फिर इस ऑनलाइन क्लास से क्या रहूँगा, जिंदा रहूँगा। तो इवन गॉड जो है वो भी डिपेंड करते हैं किस पर, मैन पर, अपनी यूनिवर्स को परफेक्ट करने के लिए। ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये यूनिवर्स किससे बनता है, तो डेफिनेटली ये हम मैन से बनता है। तो अगर हम परफेक्ट होंगे तो ये यूनिवर्स भी क्या हो जाएगा, परफेक्ट हो जाएगा। और अगर हम परफेक्ट नहीं होंगे तो ये यूनिवर्स भी परफेक्ट नहीं हो पाएगा। ठीक है, इसके अलावा टैगोर जो है ह्यूमैनिज्म को एक्सप्लेन करते हैं अपने कॉन्सेप्ट फ्रीडम ऑफ मैन में। ट्राई टू अंडरस्टैंड, हमने इस सेशन में समझा है कि जो एजुकेशन है उसका कोई सेंस नहीं है अगर फ्रीडम ना हो। उसी तरह से टैगोर कहते हैं कि जो अटेनमेंट ऑफ फ्रीडम है ये की नोट है किसका, ह्यूमैनिज्म का। यहाँ पर वो ह्यूमन बीइंग के दो एस्पेक्ट्स आइडेंटिफाई करते हैं, पहला फिजिकल एग्जिस्टेंस, दूसरा स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस। फिजिकल एग्जिस्टेंस मतलब ये फिजिकल बॉडी। अब फिजिकली हम क्या हैं, हम पार्ट ऑफ नेचर हैं, और यहाँ पर हम गवर्न होते हैं किससे, लॉज से। कहाँ के, फिजिकल वर्ल्ड के। फिजिकल वर्ल्ड के लॉज मतलब हिंदू हैं कि मुस्लिम हैं, किस कम्युनिटी के हैं, या फिर हम इंडिया में हैं, यूरोप में हैं कि पाकिस्तान में हैं, किस नेशन में है। अब ये जो फिजिकल मैन है ये बेसिकली क्या है, तो ये अपनी फिजिकल बॉडी से लिमिटेड है और ये कंस्ट्रेंट है to live as a part of larger community. Community का जो एक पार्ट है उसके तौर पर रहने के लिए ये कंस्ट्रेंट है। बट अगर हम स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस की बात करें तो स्पिरिचुअली हम क्या हैं, हम पार्ट ऑफ the divine है। अब डिवाइन है मतलब यहां पर हमें क्या नहीं करा जा सकता, किसी भी तरह के एक्सटर्नल फोर्स यानी कि कम्युनिटी या नेशन की जो आइडियल्स है, आइडेंटिटी है, उनसे सप्रेस नहीं करा जा सकता। और ये जो स्पिरिचुअल फ्रीडम है यानी कि जो हमारी इनर फ्रीडम है, जो हमारी स्पिरिट की फ्रीडम है, यही क्या है, Freedom of the infinite nature of man है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, हम सबका जो फाइनाइट नॉलेज है वो इनफाइनाइट तक कैसे पहुंचेगा, तो वो हमारे स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस से पहुंचेगा। मैं जो हूं बिना वीजा के यूरोप नहीं जा सकता हूं, पर जो मेरी स्पिरिट है वो क्या कर सकती है, वो ट्रैवल कर सकती है। ठीक है, तो ये स्पिरिचुअल एग्जिस्टेंस क्या करेगा, जो बेड़ियां हैं फाइनाइट बॉडी की उनको तोड़ेगा और हमें हेल्प करेगा रियलाइजेशन में किसके, वननेस और यूनिटी के। किसकी यूनिटी? मैनकाइंड की, मानवता की जो है यूनिटी में। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, यहां पर टैगोर जो है कहना चाह रहे हैं कि जो ह्यूमन बॉडी है वो क्या नहीं है, वो सोल का केज नहीं है, वो सोल के ऊपर किसी तरह का पिंजरा नहीं है। ये एक्चुअली में क्या है, it is a medium of attaining self realization. अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये हमने प्रीवियस सेशंस में बहुत डिटेल में समझा है कि अगर आपकी जो सोल है उसको मोक्ष प्राप्त करना है तो उसके लिए उसे क्या करना होगा, एज अ ह्यूमन बर्थ लेना होगा। क्योंकि एज अ ह्यूमन ही हम क्या कर सकते हैं, हम जो है कर्मा कर सकते हैं, जिससे हमें क्या मिलेगा, जिससे हमें जो है अटेनमेंट ऑफ साल्वेशन जो है मिलेगा। I guess ये चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी और ह्यूमनिज्म में भी आपको अब कोई डाउट नहीं होगा। Now let us understand Tagore on nationalism and internationalism. अब देखिए, टैगोर जो है वो एक वर्सेटाइल जीनियस थे, एक ट्रू नेशनलिस्ट थे, यानी एक सच्चे देशभक्त थे। बट अबव ऑल वो एक इनडिस्प्यूटेबल ह्यूमनिस्ट थे जिन्होंने अपने थॉट से कई सारी जनरेशंस को क्या करा है, इंस्पायर करा है, चाहे वो किसी भी रिलीजन के हो, रेस के हो, लैंग्वेज के हो या स्टेट या नेशन के ही क्यों ना हो। वो कहते थे ह्यूमैनिटी वर्ल्ड ओवर जो है उसे किसी भी तरीके का नैरो नेशनलिज्म जो है नहीं रिक्वायर्ड है, उसे रिक्वायरमेंट है किसकी, ब्रॉड सेंस ऑफ नेशनलिज्म की। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो ब्रिटिशर्स थे वो खुद की कंट्री में क्या करते थे, कई सारे प्रिंसिपल्स जो है फॉलो करते थे, जैसे इक्वलिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी। पर जब वो क्या करते थे, किसी और कंट्री पर कब्जा करते थे तो वो उस समय क्या करते थे, वहां पर इन आइडियल्स को डिनाई करते थे, अपनी कंट्री को क्या बताते थे, सुपीरियर बताते थे, और दूसरे की कंट्री को क्या बताते थे, इंफीरियर बताते थे। वो इंपीरियलिज्म या कॉलोनाइजेशन जो है फैला रहे थे और पावर से क्या कर रहे थे, दूसरी कंट्रीज पर कंट्रोल जो है एस्टैब्लिश कर रहे थे। अब ये चीज क्या है, डेफिनेटली ये क्या है, गलत है, और यही क्या है, नैरो नेशनलिज्म है, जो कि किसके अगेंस्ट है, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट है। तो अब जो टैगोर है, इसीलिए वो जो ह्यूमैनिज्म है उसे हमेशा किससे ऊपर रखते थे, जो नेशनलिज्म है उससे ऊपर रखते थे, as oppose to Mahatma Gandhi जो हमेशा किसको ऊपर रखते थे, तो नेशनलिज्म को ह्यूमैनिज्म से ऊपर रखते थे। ट्राई टू अंडरस्टैंड, जो गांधी जी है उनका एक बहुत ही पॉपुलर मूवमेंट था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, जिसमें हम जो ब्रिटिशर्स है उनके जितने भी गुड्स हैं या जो भी फैसिलिटीज वो दे रहे हैं उन सबको ही हम क्या कर रहे थे, बॉयकॉट कर रहे थे। अब जो रविन्द्रनाथ टैगोर है वो एक फ्रीडम फाइटर होते हुए भी इन चीजों में यानी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो है इसमें बहुत ज्यादा बिलीव नहीं करते थे। वो कहते थे कि हमें क्या करना है, जो वेस्टर्न इंपीरियलिज्म है उसको हमें क्या करना है, बॉयकॉट करना है। पर आप तो जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, जो उनके अच्छे आइडियल्स है, उनको भी क्या कर रहे हो, कहीं ना कहीं लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी जैसी उनके जो अच्छे आइडियल्स है उनकी बातों को भी इनडायरेक्टली क्या कर रहे हो, बॉयकॉट करने की बात कर रहे हो, क्योंकि आप तो उनकी पूरी सिविलाइजेशन को ही क्या कर रहे हो, बॉयकॉट करने की बात जो है कर रहे हो। एंड टैगोर जो है वो इसमें बिलीव नहीं करते थे, क्योंकि उनके लिए ह्यूमैनिज्म जो है नेशनलिज्म से क्या था, बढ़ के था। एंड इसके एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें तो कोई भी ये डिनाई नहीं कर सकता कि नेशनलिज्म और रेशियल प्योरिटी के कारण ही क्या हुआ है, जो ह्यूमैनिटी है उसने दो वर्ल्ड वॉर जो है सफर करे हैं, और जो साउथ एशिया है वहां पर नियर अबाउट वन मिलियन किलिंग्स जो है हुई है 1947 में इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन के टाइम पर। अब टैगोर जो है एक नेशनलिस्ट के तौर पर बहुत ही प्राउड फील करते थे अपने कल्चर, ट्रेडिशन और हेरिटेज धरोहर को लेकर। वो अपने मदरलैंड मातृभूमि से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, जो उनकी पेट्रियोटिक राइटिंग्स जो है उसमें भी शोकेस होता है। उनका जो नेशनलिज्म है वो किसके अगेंस्ट था, तो वो एग्रेसिव नेशनलिज्म और ड्रेकोनियन इंपीरियलिज्म के क्या था, अगेंस्ट था। उनका नेशनलिज्म किसके कंसोनेंस में था, तो ये कंसोनेंस में था with temper of internationalist. I guess ये बेसिक आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब देखिए अगर हम नेशनलिज्म की बात करें तो टैगोर क्या थे, टैगोर नेशनलिज्म के एक क्रिटिक थे। नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड, किसी चीज को अगर हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसकी सिर्फ आलोचना कर रहे हैं, इसका मतलब ये भी होता है कि हम उसको एग्जामिन कर रहे हैं, हम उसकी समीक्षा कर रहे हैं। तो अब टैगोर जो है वो नेशनलिज्म को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नेशनलिज्म के पूरी तरह से अगेंस्ट है, क्योंकि अगर वो अगेंस्ट होते तो वो फ्रीडम फाइटर्स में काउंट नहीं होते। वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं किसको, कंसेप्ट ऑफ नेशनलिज्म को, जो कि इमर्ज हुआ है कहां पर, वेस्ट में, जिसने क्या करा है, जिसने डिसहार्मनी फैलाई है किसमें, डिफरेंट डिफरेंट नेशंस में, जिसके कारण क्या बढ़ा है, जिसके कारण जो है इंटरनेशनल डिस्कॉर्ड यानी कलह, बिटरनेस, कड़वाहट और स्ट्राइफ यानी संघर्ष जो है बढ़ा है।
तो अब देखिए होता क्या है नेशनलिज्म में, कभी-कभी जब हम अपनी कंट्री से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं तो यही क्या करता है, यही लेड करता है हमें दूसरी कंट्री से नफरत करने के लिए। Try to understand, self interest यानी अपने फायदे की सोचना और सेल्फ एग्रेंडाइजमेंट यानी कि अपनी प्रोग्रेस के बारे में सोचना, ये भी क्या है, नेशनलिज्म के फीचर्स हैं। और इस तरीके का नैरो नेशनलिज्म क्या करता है, फाइनली रिजल्ट करता है किसमें, ह्यूमैनिटी के डिस्ट्रक्शन में। फॉर एग्जाम्पल, जो कॉलोनाइजेशन पॉलिसी थी ब्रिटेन की, उसने क्या करा, उनका खुद का डिस्ट्रक्शन किया किसमें, वर्ल्ड वॉर वन और टू में। अब जो टैगोर हैं उनके लिए जो नेशनलिज्म है वो क्या कर सकता है, ह्यूमैनिटी के लिए काफी अच्छा कर सकता है अगर हम फोकस करें किस पर, नेशनल सेल्फ रिस्पेक्ट पर, यानी कि हम फुल डिवोशन दे किसको, अपने culture, society, music, literature etcetera को। What he is trying to say here कि जो हमारा कल्चर, सोसाइटी, म्यूजिक, लिटरेचर है, ये सब किसने बनाया है, तो ये हमारे एंसेस्टर्स ने, पूर्वजों ने बनाया है और ये हमारे एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग उन्होंने बता बनाया है। तो इससे क्या होगा, इससे ही हमें अपने डेवलपमेंट के लिए नेसेसरी पाथ मिलेगा जिससे हम ह्यूमन परफेक्शन को क्या कर पाएंगे, अचीव कर पाएंगे। बट मोर स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो टैगोर कहते हैं नेशनलिज्म वो होता है जो बेस्ड हो किस पर, लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी पर, instead of instead of suspicion, fear, distrust and national egoism. Nationalism egoism मतलब मेरा देश जिंदाबाद, तुम्हारा देश मुर्दाबाद, ये क्या है, ये नेशनल ईगोइज्म है। अब टैगोर के व्यू में जो नैरो नेशनलिज्म है ये क्या है, ये क्रूल एपिडेमिक है, ये बहुत ही ज्यादा क्या है, एविल है, जो क्या कर रहा है, that is sweeping over human world of the present age, eating it to its moral vitality. Try to understand, I guess आप सबने हिटलर के बारे में सुना होगा। हिटलर जो है वो क्या थे, वो भी एक नेशनलिस्ट थे जो लोगों को खुद को फॉलो करने का कहते थे। And I guess we all know कि उनको फॉलो करने का क्या अंजाम लोगों ने भुगता है। सभी लोग जो है जिन्होंने उनको फॉलो किया वो क्या हो गए, मौत के घाट जो है उतर गए और पूरा जो जर्मनी देश है वो हिटलर के नेशनलिज्म से क्या हो गया है, बर्बाद हो गया है। यही बात जो है टैगोर जो है यहाँ पर कर रहे हैं कि नैरो नेशनलिज्म नेशनलिज्म क्या करता है, रिलीजियस हिस्टेरिया फैलाता है, सोशल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ाता है, पॉलिटिकल नैरो माइंडेडनेस को बढ़ावा देता है, कम्युनलिज्म फैलाता है, कास्टिज्म फैलाता है, कहाँ पे, सोसाइटी में। तो जो प्रेजेंट इंडियन स्टेट की भी अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही प्रॉपरली अप्लाई हो जाता है किस पर, काउ विजिलेंस पर, यानी गो माता के रक्षकों पर, या भारत माता की जय ब्रिगेड्स पर। अब एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इनके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बोलूंगा ताकि कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट ना हो। मोर ओवर जो टैगोर का व्यू था नेशनलिज्म पर, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्या है, अपने टाइम से भी क्या था, ये बहुत अहेड था।
Try to understand, Tagore की डेथ हमने देखा कब हो गई थी, वो 1941 में ही हो गई थी। तो अगर हम बात करें जो पाकिस्तान का बर्थ है या फिर जो लिबरेशन ऑफ बांग्लादेश है, वो सब क्या हुआ था, इनके व्यूज देने के बाद हुआ था। बट इन दोनों इंसिडेंट ने क्या करा, जो टैगोर के व्यूज है उनको राइट प्रूफ कर दिया, जो कि नेशनहुड को लेकर जो उनके फियर थे वो सारे के सारे क्या हो गए, इनसे सही साबित जो है हो गए। Now try to understand, Tagore जो है वो मोर बेटरली डिपेंड करते हैं किसको, इंटरनेशनलिज्म को एज कंपेयर टू नेशनलिज्म, क्योंकि वो क्या है, वो एक प्रॉफिट है वर्ल्ड यूनिटी के। वो बिलीव करते हैं किसमें, वर्ल्ड ब्रदरहुड में, कि चाहे हम किसी भी कंट्री के हों, हम सब आपस में क्या है, भाई हैं, क्योंकि हम किसी कंट्री के सिटीजन होने से पहले क्या है, ह्यूमंस हैं। हम क्या हैं, हम तो ग्लोबल सिटीजन्स है। हमें सभी कल्चर्स का क्या करना है, नॉलेज जो है अक्वायर करना है और ह्यूमन परफेक्शन को अचीव करना है, ताकि हम एब्सोल्यूट तक क्या हो पाए, पहुंच पाए। I guess humanity और इंटरनेशनलिज्म अब आपको अच्छा कनेक्ट हुआ होगा। अब ये जो डिस्टिंक्शन है जो हम बनाते हैं कास्ट, कलर, रेस या फिर किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन, ये सब क्या है, ये फॉल्स है, अनरियल है और ये हम ही लोगों के क्या है, बनाए हुए हैं। टैगोर जो है वो वर्क करते हैं किसके लिए, क्लोजर कॉन्टैक्ट, कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन के किसके बीच, जो ईस्टर्न वर्ल्ड है और जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उनके बीच। वो बिलीव करते हैं कि जो भी हमारी प्रॉब्लम्स हैं, यानी ह्यूमैनिटी की प्रॉब्लम्स है, चाहे वो वर्ल्ड वॉर हो या न्यूक्लियर वॉर हो या ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो, ये सब सॉल्व हो सकती है किससे, क्रिएटिव आइडियल्स ऑफ लाइफ से, जो कि है वर्ल्ड यूनिटी, वर्ल्ड पीस और वर्ल्ड गवर्नमेंट। अब आप कहेंगे सर वर्ल्ड यूनिटी और वर्ल्ड पीस तो ठीक है sir, world government, so try to understand, जो विश्व भारती है जो रविन्द्रनाथ टैगोर ने स्टैब्लिश किया है, वो उन्होंने एक्चुअली इसी पर्पस को फुलफिल करने के लिए स्टैब्लिश किया था। बट उनका ये जो ड्रीम है ये उनकी डेथ के बाद रियलाइज होता है किसके फॉर्म में, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्म में। I guess you all know ये क्या है, ये वर्ल्ड गवर्नमेंट है जो इस चीज पे वर्क करती है कि वर्ल्ड वॉर 3 जो है ऐसी सिचुएशन किसी भी कारण से पैदा ना हो। तो टैगोर जो है वो एक्चुअली में किसके फेवर में थे, तो वो वन वर्ल्ड के क्रिएशन ऑफ यूनिट के फेवर में थे, वो इंटरनेशनल ट्रेड के क्या कह सकते हैं हम, फेवर में थे। यानी कि आप समझिए मेरे पास क्या है, डेफिनेटली कुछ ना कुछ रिसोर्सेस हैं और एक अदर कंट्री के पास कुछ अदर रिसोर्सेस हैं। तो अगर हम इनको एक्सचेंज करेंगे, कल्चर्स को एक्सचेंज करेंगे, थॉट्स को एक्सचेंज करेंगे, तभी क्या होगा, तभी वर्ल्ड जो है ये रहने के लिए एक बेटर प्लेस जो है बन पाएगा। तो हमें क्या करना चाहिए, जो डाइवर्सिटीज है उन्हें क्या करना चाहिए, इग्नोर करना चाहिए और वर्ल्ड को एक सिंगल क्या कहते हैं यूनिट जो है बनाने के ऊपर ध्यान देना चाहिए। क्योंकि यही क्या है, यही नीड ऑफ द टाइम है for peaceful coexistence in the globe. ठीक है, हमें जो सेल्फिशनेस है उसे फॉरगेट करना चाहिए और वर्ल्ड कल्चर जो है, आई गेस मैंने अभी क्लियर कर दिया, बनाने पे ध्यान देना चाहिए, जो कि बेस्ड हो किस पर, लव, अफेक्शन, फेलो फीलिंग और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर। कॉस्मोपॉलिटन फीलिंग्स यानी विश्व नागरिक की जो फीलिंग्स है वो क्लियरली दिखती है कहां पर, उनकी राइटिंग्स में और उनकी पेंटिंग्स में। टैगोर का जो इंटरनेशनलिस्ट थॉट है और जो अटेम्प्ट है एक यूनाइटेड वर्ल्ड को बनाने का, ये क्या किया जाता है, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है अप्रिशिएट किया जाता है। सो आई गेस जो टैगोर है उनकी पूरी फिलोसफी आपको क्लियर हो गई होगी। अब ये टैगोर से आए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है एंड नाउ आई थिंक आप इनको बहुत ही इजीली जो है आंसर जो है कर सकते हैं। So friends, that's all for now. मिलते हैं हम अपने अब नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.